कमोडिटी मार्केट से जुड़ी हर खबर सिर्फ NewsMarkets24 पर। खबर काम की।
नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel news market 24। खाद्य तेल मार्केट में हम बात करेंगे आज खासतौर से सोया प्लांट के बारे में। आज जानेंगे सोयाबीन के बाजार में सोया रिफाइन में आज मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र में सोया ऑयल में क्या रेट चल रहा है, सोया प्लांट में क्या कीमतें देखी जा रही हैं, आपको विस्तार से इस बारे में बताएंगे, इसलिए हमारे साथ वीडियो में आप एंड तक आज जरूर बने रहिए। सोयाबीन को लेकर कई खबरें सामने आ रही हैं। विदेशी बाजारों के बारे में अगर बात करते हैं तो उम्मीद से बेहतर निर्यात से सोयाबीन में बढ़त, लेकिन स्टॉक बारह परसेंट बढ़ने से सोया तेल में गिरावट दर्ज करी गई। उतार चढ़ाव भरे कारोबारी, कारोबारी सत्र के बाद सीबीओटी सोयाबीन बढ़त के साथ बंद हुआ। अमेरिका में सोया तेल का स्टॉक लगातार दूसरे महीने बढ़ने से सोया तेल वायदे में गिरावट के साथ कारोबार दर्ज करा गया। किसान लॉबी का कहना यह है कि दो हज़ार तेईस से चौबीस में सोयाबीन उत्पादन अनुमान बीस मिलियन टन से ज्यादा दिखा रहा है। इसके अलावा ब्राजील में भी दो हज़ार तेईस से दो हज़ार चौबीस सोयाबीन की फसल पिछले पूर्वानुमान से एक सौ साठ दशमलव एक मिलियन टन से घटकर एक सौ तिरपन दशमलव चार मिलियन टन रह जाएगी, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। पिछले सप्ताह के लिए अमेरिकी निर्यात निरीक्षण उम्मीदों के अनुरूप थी और पिछले सप्ताह की तुलना में ये इक्कीस परसेंट तक बढ़ गया था। अगर इस तरह से देखते हैं तो विदेशी बाजार में गिरावट दर्ज करी जा रही है। ग्लोबल डिमांड जो है सोयाबीन की वो निकलती हुई नजर आ रही है और जो सारे फैक्टर्स हैं इसको देखते हुए बहुत ज़्यादा गिरावट सोयाबीन में देखी नहीं जा रही है। रेट के बारे में बात करते हैं। महाराष्ट्र में सबसे पहले सोया प्लांट में बात करेंगे। लातूर में धनराज प्लांट का रेट महाराष्ट्र में पाँच हज़ार पच्चीस रुपये तक दाम तेज हुए। एरियम प्लांट का रेट चार हज़ार आठ सौ सत्तर है, दस रुपये की गिरावट दर्ज करी गई। ऑक्टागन प्लांट का रेट चार हज़ार नौ सौ रुपये रहा। विजय प्लांट कीमतें चार हज़ार आठ सौ साठ देखी गई। दुलिया में डिसाम प्लांट का रेट चार हज़ार नौ सौ दस रुपये बाजारों में देखा गया। पाँच रुपये तक बाजारों में दाम यहाँ घटे। श्रीनिवास कैटरफीड प्लांट का रेट नांदेड़ में सोया प्लांट में चार हज़ार आठ सौ पचास देखा गया और श्रीनिवास एग्रो प्लांट की कीमतें चार हज़ार आठ सौ पचास रही। इसके अलावा सोया ऑयल में बाद में बात करते हैं तो महाराष्ट्र में अमरावती में सोया ऑयल में रिफाइंड का जो रेट है वो नौ सौ है। मुंबई कीमतें नौ सौ पाँच है, लातूर का रेट नौ सौ, नांदेड़ का रेट नौ सौ, ना, नागपुर कीमतें सोया रिफाइंड में महाराष्ट्र में नौ सौ पाँच रुपये देखी गई। इसके अलावा अगर, अगर अब मध्य प्रदेश के बारे में बात करते हैं तो सोया प्लांट में प्रकाश प्लांट में चार हज़ार नौ सौ रुपये का रेट चल रहा है। सावरिया प्लांट का रेट चार हज़ार आठ सौ, प्रेस्टीज प्लांट कीमतें चार हज़ार आठ सौ पच्चीस, इटारसी प्लांट का रेट चार हज़ार सात सौ सत्तर मध्य प्रदेश में देखा गया। ये सारे सोया प्लांट के रेट हैं। इसके बाद सोया ऑयल यानी सोया रिफाइंड के रेट के बारे में बात करते हैं तो मध्य प्रदेश में प्रकाश प्लांट का रेट आठ सौ नब्बे, धनुका प्लांट कीमतें आठ सौ, आठ सौ पचानवे देखी गई। खांडवा प्लांट का रेट जो सोया रिफाइंड में देखा गया वो नौ सौ पंद्रह रहा और महेश प्लांट कीमतें नौ सौ पाँच रुपये बाजारों में देखी गई। तो कुल मिलाकर बहुत ज़्यादा मार्केट में गिरावट फिलहाल के लिए देखी नहीं जा रही है। सारी अगर जो फैक्टर देखते हैं उनको ध्यान में रखते हैं तो बहुत ज़्यादा जो डिमांड है, ग्लोबल डिमांड है, वो निकल रही है, तो मार्केट में उस चीज़ का इफेक्ट आपको देखने को मिल सकता है। रेट अच्छा है, ज़रूरत के हिसाब से आप बाज़ारों में गिरावट पर खरीदारी कर सकते हैं। और एक और वजह है मार्केट में जो सप्लाई डिस्टर्बेंस हो रही है, लाल सागर से जो सप्लाई डिस्टर्बेंस हो रही है उस चीज़ के वजह से डिमांड भी निकल रही है। ग्लोबल डिमांड निकलने की वजह से मार्केट में फिलहाल बहुत ज़्यादा गिरावट नहीं है। ज़रूरत के हिसाब से आप यहाँ से गिरावट पर खरीदारी ज़रूर कर सकते हैं।
तो आज की खबरों में सिर्फ इतना ही। वीडियो अगर आपके लिए यूजफुल होता है तो आप वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिए और अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में हमें जरूर दीजिए। मिलते हैं आपसे अगली खबरों के साथ, तब तक के लिए stay healthy, stay safe. Thanks for watching. Bureau report, news market 24।